Harivansh Narayan Singh लगातार दूसरी बार राज्यसभा में उपसभापति चुने गए हैं। राज्यसभा में एनडीए के उम्मीदवार का मुकाबला विपक्ष के उम्मीदवार मनोज झा से था। ध्वनि मत से हुए मतदान में हरिवंश ने जीत हासिल की। जगत प्रकाश नड्डा ने हरिवंश को उपसभापति बनाने का प्रस्ताव पेश किया तो विपक्ष की ओर से गुलाम नबी आजाद ने मनोज झा के नाम का प्रस्ताव रखा। जेडीयू की तरफ से राज्यसभा सदस्य हरिवंश और आरजेडी नेता मनोज झा के बीच हुए इस मुकाबले को आगामी बिहार विधानसभा चुनाव से पहले दिलचस्पी से देखा जा रहा है। हरिवंश सामाजिक सरोकार की पत्रकारिता से जुड़े रहे हैं। हरिवंश राजनीति में जयप्रकाश नारायण के आदर्शों से प्रेरित भी हैं। हरिवंश नारायण सिंह जयप्रकाश के गांव उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के सिताब दियारा से हैं। इनका जन्म 30 जून 1956 में हुआ था। हरिवंश को जयप्रकाश नारायण ने सबसे ज्यादा प्रभावित किया है। हरिवंश ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र में एमए किया और फिर पत्रकारिता में डिप्लोमा की पढ़ाई की। पढ़ने के दौरान ही उन्होंने बतौर पत्रकार काम करना शुरू कर दिया था। पत्रकारिता के क्षेत्र में उन्होंने काफ़ी नाम अर्जित किया। फिर उन्होंने एक राष्ट्रीयकृत बैंक में नौकरी की और पटना में पदस्थापित हुए। उन्होंने दोबारा फिर नौकरी छोड़कर पत्रकारिता की ओर रुख किया और बतौर सहायक संपादक एक पत्रिका में काम किया। हरिवंश ने वर्ष 1990 से 91 के कुछ महीनों तक तत्कालीन प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के अतिरिक्त सूचना सलाहकार के रूप में भी प्रधानमंत्री कार्यालय में काम किया। 2.5 दशक से अधिक समय तक एक बड़े अखबार में प्रधान संपादक भी रहे। हरिवंश को नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड ने राज्यसभा में भेजा था। उन्हें बिहार के मुख्यमंत्री और जदयू के अध्यक्ष नीतीश कुमार का बेहद करीबी माना जाता है। हरिवंश नारायण सिंह से जुड़ी एक खास बात, वो बचपन से ही पढ़ने लिखने में बहुत अच्छे रहे हैं। स्कूल के दिनों में उन्हें छात्रवृत्ति मिली। उनकी माली हालत अच्छी नहीं थी। घर में लोगों को उम्मीद थी कि वो पैसे लेकर घर आएंगे, मगर उन्होंने अपने स्कॉलरशिप में मिले सारे पैसे से किताब खरीद ली और पैसे के बजाय किताबें लेकर घर आए। हरिवंश को आज भी किताबों से उतना ही लगाव है। शायद यही वजह है कि उन्होंने बाद के दिनों में खुद कई पुस्तकें लिखी और संपादित भी की। इनमें दिसुम मुक्त गाथा और सृजन के सपने, जोहार झारखंड, झारखंड अस्मिता के आयाम, झारखंड सुशासन अभी भी संभावना है, बिहार रास्ते की तलाश शामिल है। LiveCities से मैं शादाब मलिक। देखते रहें हमारा वीडियो, हम देते रहेंगे बिहार राजनीति से जुड़ी जानकारियां। अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, साथ ही Facebook पेज को लाइक करना ना भूलें।